हाँ, तो सेवंथ एक्सरसाइज हमारे लास्ट के तीन क्वेश्चन, हमने शुरुआत के दो जो तीन क्वेश्चन पढ़े हैं हमने पहले वीडियो में शामिल किए, बाकी तीन क्वेश्चन जो बचे हुए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम प्रयास करते हैं कि हमारे दूसरे वीडियो में उनको शामिल करें, ताकि दूर दराज बैठे हुए हमारा स्टूडेंट जो हमें लाइक करता है वो भी हमारे इस वीडियो से लाभान्वित हो सके। या हाँ, हंसने की बात नहीं है, ज़रूरी है ये कि कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो शहर में रहते हैं तो उनको तो विशेष रूप से सुविधाएं होती हैं, पूरी फैसिलिटीज होती हैं, घर पे भी ट्यूटर आता है, वो कोचिंग सेंटर जा सकते हैं। लेकिन जो दूर किसी ढाणी में या किसी गांव में जिस बच्चे को किसी प्रकार की सुविधा नहीं मिल रही है, और गांव में तो ट्यूशन की फैसिलिटी भी नहीं मिलती है, हकीकत बात, तो ऐसी स्थिति में उन बच्चों के लिए बहुत उपयोगी चीज़ होती है और प्रतिभाएं गांव में बहुत होती हैं। समझ रहे हो बात को? हम क्वेश्चन स्टार्ट करें। हमारा क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट, यदि ए और बी क्रमशः माइनस दो, माइनस दो और दो माइनस चार हो तो बिंदु P के निर्देशांक ज्ञात कीजिए ताकि A P equal to three by seven A B हो तो P रेखाखंड ए बी पर स्थित हो। मैंने एक लाइन खींची है, उस लाइन के दो निर्देशांक लिखे हैं आप, ए और बी, ए और बी, ए के और बी के निर्देशांक दे रखे हैं। ए और बी क्रमशः माइनस, इसके निर्देशांक है माइनस दो कोमा माइनस दो और इसके निर्देशांक हैं दो कोमा माइनस चार। क्लियर है मेरी बात यहां तक? दो कोमा माइनस चार। बिंदु P के निर्देशांक ज्ञात कीजिए। इसके अंतः में कोई बिंदु है जिसका नाम P है, क्या है? यहां पर कोई बिंदु दे रखा है जिसका नाम इसने P दिया है। निर्देशांक ज्ञात कीजिए ताकि AP equal to three by seven, ये रेशियो माने आप, पूरी रेखाखंड जो है वो सात सेंटीमीटर की है इस कंडीशन के मुताबिक। ये क्या कहता है, AP equal to three by seven, A से लेकर के P तक जो पार्ट है वो तीन का है और आगे कितना रह गया, चार का रह गया। प्रॉब्लम इतनी सी है बस। इसने लिखा है कि ए बी जो है वो तीन बट्टा सात है, किसके बराबर है, ए पी के। तो ए पी लाइन जो है वो तीन है और बी पी या पी बी लाइन जो है वो शेष कितना, रिमेनिंग पार्ट कितना रह गया, सात माइनस तीन इक्वल टू चार। तो ये रेशियो बन गया यहाँ पर तीन अनुपात चार का। मैं सीधा फॉर्मूला लगा रहा हूं यहाँ पे, किसी प्रकार का कोई घुमाव यहाँ नहीं है। बाह्य बिंदु दे रखी है ए जिसके निर्देशांक है माइनस दो कोमा दो, दूसरा आउटसाइड पॉइंट है उसका नाम है बी जिसके निर्देशांक दे रखे हैं दो कोमा माइनस चार, इंटरसेक्ट पॉइंट है पी जिसके निर्देशांक अपने को फाइंड करने हैं। प्रॉब्लम में दिया है पी रेखाखंड ए बी पर स्थित है तो अपने को बिंदु पी के निर्देशांक फाइंड करने हैं और जो रेशियो दिया है लाइन का वो A P equal to three by seven A B, ये कंडीशन दी है उसने, उसके बेस पर हम ये लिख सकते हैं कि ए पी लाइन जो है वो तीन यूनिट है और बी पी लाइन जो है वो सात माइनस तीन इक्वल टू चार यूनिट है। क्लियर है मेरी बात? अंतः विभाजन बिंदु के निर्देशांक, अंतः विभाजन बिंदु P के निर्देशांक, दो कंडीशन बनती है ना, एक x की और एक y की, है ना। तो हम पहले पी एक्स फाइंड कर लें, P x equal to M one X two plus M two X one by M one plus M two, ये तो आ जाएगी x की वैल्यू। Y की वैल्यू फाइंड करेंगे तो क्या लिखेंगे, चलो यहां लिख देता हूं, P Y equal to M one Y two plus M two Y one by M one plus M two. ये फॉर्मूला यूज कर लेंगे, एक बार x को यूज करें, एक बार y को यूज करें। क्लियर है? अब यहां पर P x equal to M one की वैल्यू कितनी है, तीन, है ना, अनुपात तीन अनुपात चार है, तो इसको हम रेशियो को एम वन एम टू के रूप में इंडिकेट करते हैं, तो क्या होगा, तीन, एम वन की वैल्यू तीन, एक्स टू की वैल्यू ये एक्स वन है, ये एक्स टू है, तो कितना आ गया, दो, एम टू की वैल्यू चार है इंटू एक्स वन की वैल्यू माइनस दो है, बट्टे में तीन प्लस चार, पी एक्स इक्वल टू तीन दूनी छः माइनस के आठ, है ना, चार को माइनस दो से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा, माइनस का आठ, बट्टा में सात है, बट्टे में कितने हैं, सात हैं, बट्टा में सात, तो पी एक्स इक्वल टू कितना हो जाएगा, आठ माइनस का है, छह प्लस का है, तो आठ में से छह को माइनस करेंगे तो दो बट्टा सात ये आएगा। तो ये तो आ गई अंतः विभाजन बिंदु P निर्देशांक में x की वैल्यू। आगे निकालें आप y की वैल्यू, तो क्या होगा, P y equal to M one की वैल्यू तीन, वाई टू की वैल्यू माइनस चार, है ना, वाई टू की वैल्यू कितनी है, माइनस चार, और वाई वन की वैल्यू माइनस दो, क्या लिखें, माइनस का चार प्लस एम टू की वैल्यू चार है और वाई वन की वैल्यू माइनस दो है, बट्टे में तीन प्लस चार, पी वाई इक्वल टू कितने लिखे? माइनस के बारह, यहां माइनस के आठ बट्टा में सात। पी वाई इक्वल्स टू, दोनों माइनस के हैं, इसका मतलब प्लस में कर दें, दोनों को प्लस कर दें, निशान तो माइनस का ही रहेगा, माइनस बीस बट्टा में सात, यह है वाई की वैल्यू। ठीक, तो अंतः विभाजन बिंदु के निर्देशांक क्या आ गए? निर्देशांक क्या आ गए? निर्देशांक इक्वल्स टू, या पी के निर्देशांक, चलो ऐसे लिख देते हैं, पी के निर्देशांक इक्वल्स टू एक का तो आया माइनस दो बट्टा सात एक्स का, और वाई का आया है माइनस का बीस बट्टा सात। क्लियर? ये आपके आंसर हो जाएंगे। ओके, चलो शाबाश। हाँ स्टूडेंट्स, पूरा क्वेश्चन आपके सामने है, सातवां क्वेश्चन, आठवां क्वेश्चन नोट करें इसको। पहले मैं नौवां क्वेश्चन बता देता हूं आपको, देखिए ध्यान से। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ, शानदार क्वेश्चन है। बिंदु ए में कोऑर्डिनेट्स दे रखे हैं माइनस दो और दो, बी के कोऑर्डिनेट्स दे रखे हैं दो और आठ। जोड़ने वाले रेखाखंड ए बी को चार बराबर भागों में बांटना है और उस बिंदुओं के निर्देशांक अपने को ज्ञात करने हैं। तो सबसे पहले तो क्या करें, हम जो रेखाखंड दे रखा है उस रेखाखंड को चार पार्ट में डिवाइड कर लें। करें, जैसे ये तो ए दे रखा है, ये बी दे रखा है, ए के निर्देशांक इसने दिए हैं माइनस का दो और दो, बी के निर्देशांक दे रखे हैं दो कोमा आठ। लाइन को चार भागों में बांटेंगे, एक, दो, तीन और चार। सबसे पहले हम इस यहां पर बिंदु P लोकेट करते हैं, P रखते हैं। P बिंदु के निर्देशांक फाइंड करेंगे तो आपके दिमाग में कॉमन सेंस की बात एक ही रहनी चाहिए कि जहां P जो है वो अंतर्विभाजन बिंदु है, इंटरसेक्ट पॉइंट है ना, और P से A की डिस्टेंस क्या है, P से B की डिस्टेंस क्या है, हम यूनिट के रूप में लिखेंगे, रेशियो के रूप में लिखेंगे। तो क्या है, ए पी का रेशियो क्या हुआ एक का, और पी बी का रेशियो क्या हुआ तीन का। देखिए एक दो तीन, यूनिट देखिए कितने हैं, यहां से कितने सेंटीमीटर मान लो, किलोमीटर मान लो, मिलीमीटर मान लो, मीटर मान लो, कितने। यहां से अगर ए एक मीटर दूर है तो पी से बी कितने मीटर दूर है, तीन मीटर दूर है, तीन किलोमीटर दूर है। लिख दें हम, ए के निर्देशांक दे रखे हैं, पी के निर्देशांक दे रखे हैं, अनुपात यहां पर हम क्या लिख रहे हैं, ए के निर्देशांक दे रखे हैं ना, कितने, माइनस दो कोमा दो। बी के निर्देशांक दो कोमा आठ। अनुपात क्या दे रखा है? रेशियो में कितना दे रखा है? एक अनुपात तीन, है ना? क्योंकि चार भागों में बांटेंगे तो एक भाग पे एक और एक भाग पर तीन रह जाएँगे। अब बिंदु का नाम है अंत विभाजन बिंदु का नाम है पी, तो अंतः विभाजन बिंदु के निर्देशांक, अंतः विभाजन बिंदु पी के निर्देशांक लिखेंगे तो फॉर्मूला क्या लगना है? क्या फॉर्मूला है? P X equal to M one X two plus M two X one by M one plus M two comma P Y की वैल्यू निकालेंगे हम। क्या निकालें? पी वाई की वैल्यू निकालें, पी वाई की वैल्यू तो क्या आएगा? M one Y two plus M one M two Y one plus M one plus M two. Okay, क्या होगा? एम वन की वैल्यू कितनी है? कितना है ये अनुपात कितना है जो मैंने यहां लिख लिया है? एक। एक्स टू की वैल्यू कितनी है? दो। एम टू की वैल्यू कितनी है? तीन। और एक्स वन की वैल्यू कितनी है? माइनस का दो बट्टे में एक प्लस तीन। एक को दो से मल्टीप्लाई करेंगे दो, तीन को दो से मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस का छह बट्टा में चार, तो यहाँ कितना आ जाएगा? माइनस का चार बट्टा चार, यानी कैंसिल करेंगे तो क्या आएगा? एक आ गया, माइनस का एक। किसका? यह अंत विभाजन बिंदु P के निर्देशांक में पहला x की वैल्यू निकाली है। Y की वैल्यू निकालें हम, y की वैल्यू निकालेंगे तो क्या आएगा? M1 की वैल्यू कितनी है? एक। Y2 की वैल्यू कितनी है? आठ। M2 की वैल्यू कितनी है? तीन। और y1 की वैल्यू दो बट्टे में एक प्लस तीन। Y P Y equal to आठ, तीन को दो से मल्टीप्लाई करेंगे छह बट्टे में चार। पी वाई इक्वल टू चौदह बट्टा दो, यानी कि सात, चौदह बट्टा चार, सॉरी कितना है? चौदह बट्टा चार, तो सात बट्टा दो। यह आ गई पी वाई की वैल्यू। तो एक बिंदु जो आपने पी लोकेट किया था उसके निर्देशांक तो आ गए, एक्स की वैल्यू माइनस एक और वाई की वैल्यू सात बटा दो। क्लियर है मेरी बात? अब देखिए दूसरा बिंदु, दूसरे बिंदु को लेंगे हम तो दूसरा बिंदु क्या आएगा? सेम कंडीशन है, कंडीशन वही है। अब की बार बिंदु जो आप क्यू ले रहे हो, क्या ले रहे हो? क्यू बिंदु। अब की बार रेशियो क्या हो जाएगा? पी को एक बार यहां से रिमूव करके देखिए, रेशियो क्या हो जाएगा?
दो अनुपात दो कह दो, एक अनुपात एक कह दो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, रेशियो इक्वल है। अगर दो अनुपात दो एक दो लोगे ना आप, तो भी अनुपात को हम काटेंगे तो एक अनुपात एक कंडीशन ही आएगी। कर लोगे आप? नंबर तीन, अगर हम यहाँ इस क्यू के बाद में आर को लोकेट करें तो अनुपात क्या हो जाएगा? तीन अनुपात एक आ जाएगा। आर का बता दूं, पी का बराबर में अनुपात है इसलिए बताने की आवश्यकता नहीं है, मैं सिर्फ आर का बता रहा हूं। अंतः विभाजन बिंदु आर के निर्देशांक, अंतः विभाजन बिंदु आर के निर्देशांक, फॉर्मूला क्या लगना है? P X equals to M one X two M two X one by M one plus M two. Y की वैल्यू निकालोगे आप तो क्या होगा? M one Y two M two Y one बटे में M one plus M two, M one plus M two. Clear है क्या या नहीं? M one plus M two. अब लिखें आप, एम वन की वैल्यू कितनी है, अनुपात क्या आएगा आपकी बार, इसको रिमूव करके देखिए आप, वाई को हटा करके देखिए, अनुपात क्या रह गया? तीन अनुपात एक, तो तीन इंटू एक्स टू की वैल्यू कितनी है, एक्स टू की वैल्यू दो, एम टू की वैल्यू कितनी है एक, और एक्स वन की वैल्यू माइनस का दो बट्टे में तीन प्लस एक, ये हो गया छह माइनस का दो बट्टे में चार, छह में से दो को माइनस करेंगे तो चार बट्टा चार, यानी कैंसिल करेंगे तो एक आ गया। ये पी एक्स की वैल्यू हो जाएगी, सॉरी आर एक्स लिखो भाई यहाँ पे, सॉरी गलती हो गई है। यहाँ बिंदु का नाम क्या दे रहे हो आप, आर नाम दे रहे हो, तो आर एक्स और आर वाई ये लिखो, क्लियर ना? क्योंकि अब की बार अंत विभाजन बिंदु का नाम हमने आर पुट किया है, आर रखा है, ये तो पी था, ये आर है, तो पी ए, पी एक्स और पी वाई के रूप में लिखिए। अब वाई की वैल्यू निकालें तो क्या होगा, R Y equal to M one की वैल्यू, एम वन की वैल्यू तीन है सॉरी, इंटू वाई वन की, वाई टू की वैल्यू आठ, एम टू की वैल्यू एक और वाई वन की वैल्यू दो बट्टे में तीन प्लस एक, आर वाई इक्वल टू चौबीस प्लस दो बट्टे में चार, तो आर वाई इक्वल टू ये हो गया छब्बीस बट्टा दो, और छब्बीस को दो से कैंसिल करेंगे तो कितने आएंगे, छब्बीस बट्टा चार है भाई।
तो कितने आएंगे, तेरह बटा दो। ये आ गया आर वाई की वैल्यू, ये आ गई आर एक्स की वैल्यू। निकालोगे, ओके, क्वेश्चन कंप्लीट है। देखिए एक क्वेश्चन और है इसमें, चलो वो क्वेश्चन मैं आपको पहले बता देता हूं, फिर ध्यानपूर्वक हम करें। ओके, स्टॉप करो एक मिनट पहले। हाँ देखिए अपना अग-, अगला क्वेश्चन है, लास्ट क्वेश्चन इस एक्सरसाइज का, शानदार क्वेश्चन है। आपको एक ही चीज़ ध्यान में रखनी है कि एक तो आपको अपना दिमाग 7.1 एक्सरसाइज में लेके जाना है, दो बिंदुओं के बीच की दूरी फाइंड करनी है, ठीक है। दो बिंदु कौन से हैं, यहाँ मैं बिंदु लोकेट कर रहा हूं, ध्यान दें, ए बी सी और डी। इसने ये कहा है कि एक समचतुर्भुज, ये समचतुर्भुज है, हो सकता है कि डायग्राम थोड़ा टेढ़ा हो, टेढ़े का मतलब लाइन थोड़ी छोटी बड़ी हो, उससे उसे इग्नोर करें आप। आपको ध्यान में क्या रखना है, पहले तो इसके डायगोनल फाइंड करने हैं आप लोगों को, डायगोनल फाइंड हो जाएंगे ना इसके विकिरण, तो समचतुर्भुज का क्षेत्रफल फाइंड करने का फॉर्मूला होता है एक बटा दो इंटू विकर्ण इंटू विकर्ण, या ये कह सकते हो एक बटा दो विकर्णों का गुणनफल। तो पहले हमें ये इसके विकर्ण फाइंड करने होंगे, ए टू सी डिस्टेंस और बी टू डी डिस्टेंस कर लेंगे। वो किस बेस पर होगा, किस फॉर्मूले से होगा, दूरी सूत्र फॉर्मूले से कर लें हम। पहले निकाल लें हम ए सी के बीच की दूरी। हर चीज लिखूं थोड़ी यहाँ पे कि ए के निर्देशांक कितने हैं, चलो मैं लिख, यहाँ लिख देता हूं। ए के निर्देशांक हैं तीन जीरो, बी के निर्देशांक हैं चार पांच, सी के निर्देशांक दे रखे हैं माइनस एक चार, माइनस एक और चार, और डी के निर्देशांक दे रखे हैं दो कोमा माइनस दो कोमा माइनस एक। एक चिन्ह की गड़बड़ जो है पूरे क्वेश्चन को चेंज कर देगी, इसलिए बहुत ही केयरफुली, बहुत ही सावधानी से आपको क्वेश्चन करना चाहिए। क्या लेके हम ए सी के बीच की दूरी, बीच की दूरी का फॉर्मूला क्या है, बीच की दूरी equal to X one minus X two, book में दे रखा है X two minus X one, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। आप अगर इसको X two minus X one का whole square plus Y two minus Y one का होल स्क्वायर का स्क्वायर रूट, ये तो निकालेंगे हम ए सी के बीच की दूरी। एक्स वन कितना है, एक्स टू कितना है, माइनस एक, एक्स वन कितना है तीन का whole square plus Y two कितना है चार और वाई वन कितना है जीरो का होल स्क्वायर। इसका स्क्वायर रूट लेंगे, दोनों को सम करेंगे तो क्या आएगा, माइनस का एक और माइनस के तीन जुड़ जाएंगे ना दोनों, माइनस माइनस सेम निशान है, तो क्या हो जाएंगे माइनस का चार का होल स्क्वायर और यहाँ चार का होल स्क्वायर, तो ये कितने हो जाएंगे, माइनस चार को माइनस चार से मल्टीप्लाई करेंगे तो प्लस के सोलह, और ये कितने हो गए? सोलह। दोनों को हम सम कर दें तो कितने आएँगे? अंडर रूट थर्टी टू। इसको ऐसे ही पढ़ा रहे हैं ठीक। नेक्स्ट आगे करें तो किसके बीच की दूरी निकालनी है अब की बार अपने को? ए बी डी के बीच की दूरी। देखिए बी डी के बीच की दूरी क्या आएगी? फॉर्मूला क्या लगना है? वही है आपकी बार निर्देशांक में, ये पहला बिंदु है, ये दूसरा बिंदु है, तो फॉर्मूला तो वही लगना है। एक्स वन कर दूं क्या? चलो एक्स टू ही करते हैं, आपको बुक के अकॉर्डिंग लिख लेते हैं। X two minus X one का whole square plus Y two minus Y one का होल स्क्वायर का स्क्वायर रूट। एक्स टू की वैल्यू कितनी है? माइनस का दो। एक्स वन की वैल्यू कितनी है? चार का होल स्क्वायर। वाई टू की वैल्यू कितनी है? माइनस का एक, और वाई वन की वैल्यू कितनी है? माइनस का, सॉरी पांच प्लस का है, और फॉर्मूले के मुताबिक ये माइनस का हो जाएगा। आगे चलो, माइनस दो और माइनस चार कितने हो गए? माइनस का छह, इसका स्क्वायर, और यहाँ हो गया माइनस का छह का स्क्वायर। दोनों को स्क्वायर करेंगे तो यह हो गया छत्तीस प्लस का और यह हो गया छत्तीस प्लस का, दोनों कितने हो गए? सेवेंटी टू का स्क्वायर रूट। क्लियर? अब दोनों डायगोनल, दोनों विकिरण हमने फाइंड कर लिए। एक विकिरण आया थर्टी टू, ये जो आप लोगों को बड़ा दिख रहा है, तो चित्र हमने रफ के रूप में यूज किया है, इसलिए आप चित्र के मुताबिक इसकी नाप को ना समझें। ए सी की वैल्यू आई है अंडर रूट थर्टी टू और बी डी की वैल्यू आई है, बी डी के बीच की दूरी आई है अंडर रूट सेवेंटी टू। अब देखिए हमें क्या फाइंड करना है, समचतुर्भुज का क्षेत्रफल। और समचतुर्भुज का क्षेत्रफल ज्ञात करने का फॉर्मूला क्या होता है? क्या फॉर्मूला है? वन बाई टू इंटू विकर्ण इंटू विकर्ण या विकर्णों का गुणनफल। एक बट्टा दो इंटू एक का विकर्ण कितना है? अंडर रूट थर्टी टू, और दूसरे का विकर्ण कितना है? अंडर रूट सेवेंटी टू। बंद करना एक मिनट। हाँ देखिए ध्यान दें, इस संख्या को हम थोड़ा सा आगे हल करें तो एक बट्टा दो इंटू अंडर रूट बत्तीस को हम क्या लिख सकते हैं? चार अंडर रूट दो। क्या लिख देंगे? वर्गमूल निकालोगे, पेयर बनाओगे तो चार अंडर रूट दो वैल्यू आ जाएगी इसकी। इसी प्रकार से सेवेंटी टू के टुकड़े करके इसके रूट निकालेंगे तो छह अंडर रूट दो। अब इस दो से काट दो इसको, दो से इसको काटेंगे तो यहाँ क्या आएगा, दो आ जाएगा। अब ओपन नंबर जो है उनको एक तरफ मल्टीप्लाई करो। ओपन नंबर कौन कौन से हैं, दो गुणा छह, इसको और इसको, और अंडर रूट दो को अंडर रूट दो से मल्टीप्लाई कर लो। आप लोगों के लिए सीधा मतलब एकदम सरलतम वे में लिख रहा हूं मैं। हल करें आगे तो क्या होगा, छह दूनी बारह और अंडर रूट दो को अंडर रूट दो से मल्टीप्लाई करेंगे तो अंडर रूट चार, जिसकी वैल्यू दो होती है, तो यहाँ लिख दें हम दो, बारह को दो से मल्टीप्लाई कर देंगे तो चौबीस। क्षेत्रफल किसी भी जो आकृति दे रखी है रेखागणितीय उसकी वर्ग सेंटीमीटर या वर्ग मीटर के रूप में आती है। क्लियर है मेरी बात? चलो सभी बच्चे इसको इजीली नोट करें और कंसेप्ट को बहुत ध्यानपूर्वक घर जाकर के एक बार फिर करें। मैं इसको आप लोगों के लिए छोटा प्रीव्यू कर देता हूं, आपके सामने आ जाएगा पूरा क्वेश्चन, प्रयास करता हूं मैं। चलो ठीक है, चलो भाई।